नमस्ते, मैं हूं प्रदीप शुक्ला, स्वागत है आपका अपने चैनल Study with Pradeep पे। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं, exam capsule नामक एक सीरीज चल रही है, जिस सीरीज में हम लोग पर डे 25 से ज़्यादा प्रश्नों को हम लेके आते हैं आपके लिए, जो कि कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछे गए होते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्नों की एक सीरीज होती है। आज हम बात करेंगे सौरमंडल पे। सौरमंडल जैसा कि आप जानते हैं, यहाँ से बहुत सारे प्रश्न हर एक एग्जाम में बनते हैं और किसी न किसी एग्जाम में दो एक प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं। तो आज हम लोग इस पर जितने भी प्रश्न अभी तक बने हैं उसमें से वन थर्ड प्रश्नों पे आज डिस्कस करेंगे, चूँकि बहुत ज़्यादा प्रश्न बने हैं, लेकिन वन थर्ड प्रश्नों पे आज डिस्कस करेंगे, बातें की जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जब हम शुरू करेंगे तो आपको देख रहे हैं सौरमंडल। सौरमंडल में दो शब्द मिलकर बना है, सूर्य धन मंडल। तो जब इसमें सूर्य है तो पहले हम सबसे पहले किसको पढ़ लें, सूर्य को। सूर्य किसे कहते हैं और सूर्य का मंडल क्या है, क्या उनकी टोली क्या है। सूर्य जो होता है ये हमारे प्रकाश का सबसे बड़ा स्रोत है, जिसे हम सूर्य देवता भी कहते हैं। सूर्य तारा है। सूर्य क्या है, एक तारा है, हम देवता के रूप में कहते हैं। मान लीजिए ये मेरी आस्था का विषय है। अब बात करते हैं जो सूर्य, सूर्य किसे, जो सौर मंडल बनेगा, सौर मंडल जो होगा ये क्या होगा, सौरमंडल हमारे ग्रहों, क्षुद्र ग्रहों, उपग्रहों, धूमकेतुओं, उल्काओं इत्यादि गैसीय पिंडों से मिलकर के जो एक तंत्र बन जाता है, इन तंत्र को हम क्या कहते हैं, सौरमंडल कहते हैं। अब सौरमंडल में जो होता है कि क्या होता है, मंदाकिनी पाई जाती है, जिसे हम तारों के समूह होते हैं तो उसमें हम एक मंदाकिनी पाई जाती है, गैलेक्सी कहते हैं। तो इस गैलेक्सी में जो हमारी गैलेक्सी है उसका नाम क्या है, दुग्ध मेखला। उसका नाम क्या है, दुग्ध मेखला। दुग्ध मेखला को इंग्लिश में मिल्की वे भी कहते हैं। दुग्ध मेखला को इंग्लिश में क्या कहते हैं, मिल्की वे कहते हैं। तो जो दुग्ध मेखला है इसका आकार कैसा होता है, लगभग 80% आकार इसका कैसा है, सर्पिलाकार है। 80% आकार इसका किसका कैसा है, सर्पिलाकार है। अच्छा, सबसे पहले इस मंदाकिनी की खोज किसने की थी, गैलीलियो ने की थी। जो हमारी मंदाकिनी है इसकी खोज सबसे पहले किसने की थी, गैलीलियो ने की थी। ठीक है, ये आप जानते हैं, गैलीलियो ने की थी। इसके बाद अगला प्रश्न जो बन जाता है, दुग्ध मेखला के सबसे नज़दीक मंदाकिनी कोई और पाई जाती क्या? आकाशगंगा जो है, या जिसे दुग्ध मेखला भी कहते हैं, इसके नज़दीक में कोई मंदाकिनी पाई जाती है जिसका नाम क्या है, देवयानी है। ठीक है, इसके पास में जो मंदाकिनी पाई जाती है उसे क्या कहते हैं, देवयानी कहते हैं। चलिए हम लोग चर्चा कर रहे थे किस पे, सूर्य पे। सूर्य का मंडल हो गया, सूर्य हो गया। सूर्य की जब बात कर रहे थे तो सूर्य में ऊर्जा इतनी आती कहाँ से, सूर्य में ऊर्जा कहाँ से आती है, नाभिकीय संलयन से आती है। इसमें क्या होता है कि चार हाइड्रोजन दो हीलियम में कन्वर्ट होते रहते हैं। अच्छा, सूर्य के अंदर इकहत्तर परसेंट भाग पे क्या पाया जाता है, हाइड्रोजन पाए जाते हैं, जबकि जो है छब्बीस परसेंट भाग पे क्या पाए जाते हैं, हीलियम पाए जाते हैं। जो बचता है तीन परसेंट उसमें अन्य गैसें पाई जाती हैं। तो यही हाइड्रोजन हीलियम के नाभिकीय संलयन की वजह से ऊर्जा का यहाँ से संचार होता है और यही ऊर्जा हर एक ग्रहों, उपग्रहों, क्षुद्रग्रहों तक सब तक क्या होता है, पहुँचता है। तो ये चीज़ें आप जान गए। अब बात करते हैं हम इसमें क्या प्रश्नों पे, जो प्रश्न हमने लिए हैं, इस मैंने आपसे कह दिया कि सीरीज का ये मान लीजिए सौरमंडल में बहुत सारे प्रश्न हैं, लेकिन इसमें 20 से 25 प्रश्न लिए गए हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। तो आपसे रिक्वेस्ट है पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लिए ताकि रोज़ की अपडेट आपको मिल जाए। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है सौर प्रणाली के खोजकर्ता। आपसे पूछा जा सकता है सौर प्रणाली, जो इस सौर प्रणाली हम पढ़ते हैं, आठ ग्रह हैं, उसमें कुछ उपग्रह, लगभग सौ उपग्रह हैं, उसमें क्षुद्र केतु हैं, उल्कापिंड हैं, धूमकेतुएं हैं, तो इनकी खोजकर्ता किसने की थी? तो इसकी खोज कर, करता कौन है? कोपरनिकस है। सौर मंडल में ग्रहों की कुल संख्या जैसा कि आप जानते हैं कितने हैं? आठ हैं। चलिए अब ग्रहों की बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे कॉर्नर पे कौन हो जाता है? सूरज हो जाते हैं। सूरज के बाद जब जाते हैं तो बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ये जो चार ग्रह होते हैं, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ये जो चार ग्रह हैं इसे हम पार्थिव ग्रह भी कहते हैं या आंतरिक ग्रह कहते हैं, टेरेस्ट्रियल प्लेनेट कहते हैं। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ये चार ग्रह जो हैं ये कौन से ग्रह कहलाते हैं? पार्थिव ग्रह कहलाते हैं। ठीक है, अब आगे के चार की बात कर लें, उसके बाद ये हो गए, कौन हो गया यहाँ पे देखते हैं, ये हो गए सूरज, सन, सन के बाद क्या हो गया, चारों ग्रह छोड़ दीजिए मंगल तक, मंगल के बाद क्या हो गया बृहस्पति, उसके बाद चलिए बताइए क्रम से कौन होगा, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। तो ये जो चार ग्रह होते हैं इन्हें हम कहते हैं बाह्य ग्रह कहते हैं। इन्हें चारों को हम क्या कहते हैं, बाह्य ग्रह कहा जाता है या आउटर प्लेनेट कहते हैं। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है ग्रहों के गति का नियम प्रतिपादित किया। अभी मैंने ऊपर ही बताया ग्रहों के गति का नियम किसने प्रतिपादित किया, केपलर ने। ठीक है, अगला प्रश्न है सबसे बड़ा और सबसे भारी ग्रह। ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सबसे बड़ा और सबसे भारी ग्रह कौन है? बृहस्पति। मैं आपसे पूछता हूँ सबसे हल्का ग्रह कौन सा है जिसका घनत्व बहुत ज़्यादा कम होता है, वो कौन है? शनि है, जो, जो कि पानी में भी तैर सकता है। आपने पढ़ा होगा शनि ग्रह जो है इसका घनत्व इतना कम है कि वो पानी पे अगर डाल दिया जाए तो पानी के ऊपर तैर सकता है। और कोई वस्तु पानी किसी चीज़ के ऊपर कब तैरती है? जब उसका वजन उससे क्या होता है, कम होता है। ठीक है, अगला प्रश्न, सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन है? बुध है। बुध को इंग्लिश में क्या कहते हैं? मरकरी कहते हैं। कभी कभी क्या होता है कि इंग्लिश का टर्म भी पूछ लेता है। चलिए, सूर्य का सबसे निकट का, मैंने आपसे क्या बताया भाई, सूर्य है, सूर्य के बाद बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, यम। तो यम तो निकल गया, तो अरुण वरुण तक हम जाते हैं, तो बुध सबसे पास कौन है? बुध। ठीक है, अगला प्रश्न, सूर्य और पृथ्वी से सबसे दूर स्थित ग्रह, जो सूर्य और पृथ्वी दोनों से बहुत दूर है, तो सबसे दूर कौन होगा? वरुण है। ठीक है, सबसे दूर कौन है? वरुण है। तो आपका आंसर ये हो गया सही। पृथ्वी के सबसे निकट स्थित ग्रह पृथ्वी के निकट, देखिए अब यहाँ पे प्रश्न आ गया पृथ्वी के निकट। देखिए पृथ्वी कहाँ है? यहाँ पे हो गया आपका बुध, सूरज हो गया, सूरज के बाद बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल। तो पृथ्वी के सबसे निकट कौन है? शुक्र। उसके बाद निकट कौन है? मंगल। ठीक है, तो पृथ्वी के सबसे निकट ग्रह कौन है? शुक्र। उसके बाद अगला प्रश्न है आपके पास, पृथ्वी की त्रिज्या मापने वाला, पृथ्वी की त्रिज्या जिसने मापा उसे क्या कहते हैं? इरेक्टोस्थनीज कहते हैं। चलिए, पृथ्वी के पड़ोसी ग्रह, अब मैंने कहा ना पृथ्वी के पड़ोसी, तो एक तरफ क्या है? शुक्र है जो कि सबसे नजदीक है, उसके बाद उससे थोड़ा सा दूर कौन है? मंगल है। तो पृथ्वी के सबसे पड़ोसी ग्रह या सबसे नजदीकी ग्रह कौन है? शुक्र और मंगल। चलिए, पृथ्वी का उपग्रह, पृथ्वी का उपग्रह किसे कहते हैं? चंद्रमा को कहते हैं। पृथ्वी का उपग्रह क्या हो गया? चंद्रमा। अच्छा, चंद्रमा को जो हम पृथ्वी का उपग्रह कहते हैं तो इसे अलग एक शब्दों में क्या कहते हैं? जीवाश्म ग्रह भी कहते हैं। प्रश्न यहाँ से पूछा गया है कि जीवाश्म ग्रह कौन सा, किस ग्रह को जीवाश्म ग्रह कहते हैं या किसे जीवाश्म ग्रह कहते हैं। तो इस समय आपका आंसर क्या होगा? चंद्रमा होगा। वहां पे हम ये सोच लेते हैं चंद्रमा उपग्रह है तो ये ग्रह कैसे हो गया, लेकिन इसका नाम रखा गया क्या है? जीवाश्म ग्रह। अच्छा, पृथ्वी ही आठों प्लेनेट में जो आठ हमारे क्या कहते हैं ग्रह हैं, इस आठों ग्रह में पृथ्वी ही एक ऐसा ग्रह है जिस पे जीवन पाया जाता है। ठीक है, पृथ्वी का निकटतम तारा कौन है? सूर्य। पृथ्वी के सबसे पास का तारा कौन है? सूर्य। उसके बाद अगला है, सूर्य के बाद निकटतम तारा प्रॉक्सिमा, प्रॉक्सिमा सेंचुरी। सूर्य के बाद निकटतम तारा कौन है? पृथ्वी से सूर्य के बाद निकटतम तारा कौन है? प्रॉक्सिमा सेंचुरी। सर्वाधिक चमकीला ग्रह, कह रहा है सबसे ज्यादा चमकीला ग्रह कौन सा है? उसका नाम क्या है? शुक्र। ठीक है, सबसे ज्यादा चमकीला ग्रह कौन है? शुक्र है। तो आपने पढ़ा होगा शुक्र को क्या कहते हैं? सांझ का तारा या भोर का तारा भी कहा जाता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ये शाम को पश्चिम दिशा में और सुबह पूरब दिशा में दिखाई पड़ता है। ठीक है, और इसे और कुछ कहते हैं, पृथ्वी का भगनी ग्रह भी कहा जाता है। तो शुक्र को क्या कहते हैं? पृथ्वी का भगनी ग्रह। भगनी मतलब बहन है या पृथ्वी का बहन है। और एक चीज और जानते हैं कि इसका कोई उपग्रह नहीं होता। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। सबसे ज्यादा तापांतर वाला ग्रह, किसका तापांतर मतलब ताप में अंतर यानी माइनस से और प्लस तक का जो अंतर होगा सबसे ज्यादा होगा, वो किसका होगा? बुध का। बुध का जो होता है तापांतर सबसे ज्यादा होता है, याद रखिएगा। और सबसे ज्यादा ताप वाला ग्रह कौन होता है?
शुक्र होता है। और सबसे ज़्यादा ठंडा ग्रह कौन होता है? यहाँ पे है सबसे ज़्यादा ठंडा ग्रह कौन है? वरुण। सबसे ज़्यादा ताप वाला ग्रह कौन है? शुक्र है। याद रखिएगा, सबसे ज़्यादा ताप वाला ग्रह शुक्र। भले बुध जो है सूरज के पास होता है, लेकिन सबसे ज़्यादा ताप किसका होता है? शुक्र का होता है। ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया है, याद रखिएगा। चलिए, सर्वाधिक उपग्रहों वाला ग्रह, सबसे ज़्यादा उपग्रह किसके पास है? बृहस्पति के पास। ये देखिए थोड़ा सा एक्सेप्शन है, किसी किसी बुक में शन, शनि को दे रहा है, किसी किसी बुक में बृहस्पति को दे रहा है। तो आपसे मेरा रिक्वेस्ट है कि आप कृपया कमेंट करके बताएँ कि आप जो बुक पढ़ते हैं उसमें किसको दिया है, ठीक है। दो बुक मेरे पास है, दोनों में अलग अलग दिया है, एक में बृहस्पति को दिया है और एक में क्या कहते हैं शनि को दिया है। मेरे पास एक एनसीईआरटी की बुक है जिसमें जो है बृहस्पति को दिया है, इसलिए मैंने बृहस्पति को यहाँ पे नोट किया है। तो आप बताइएगा कौन सा सही है। चलिए अगले प्रश्न पर देखते हैं। बिना उपग्रहों वाला ग्रह पूछ रहा है जिसके पास उपग्रह पाए ही नहीं जाते, वो कौन है? बुध और शुक्र, इनके पास उपग्रह नहीं पाए जाते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका, लाल और हरा ग्रह। चलिए ये देखिए, लाल और हरा ग्रह, लाल और हरा ग्रह क्यों बताना है आपको। तो लाल और हरा ग्रह कौन है? मंगल, मंगल को क्या कहते हैं? लाल ग्रह कहते हैं। और हरा ग्रह किसे कहते हैं? वरुण को कहते हैं। याद रखिएगा, लाल और हरा ग्रह कौन है? मंगल और वरुण। चलिए, पीला और नीला ग्रह। चलिए, पीला किसे कहते हैं? बृहस्पति को। बृहस्पतिवार के दिन लोग जब व्रत रहते हैं, गुरु, गुरुवार के दिन, तो गुरुवार के दिन जब व्रत रहते हैं तो क्या करते हैं? पीला कपड़ा पहनते हैं। तो पीला कपड़ा से आप याद रखेंगे बृहस्पति ग्रह कैसा होता है? पीला होता है। जबकि नीला पानी, पृथ्वी पे पानी पाया जाता है, पानी का कलर कैसा होता है? नीला होता है, आप जानते हैं। तो इसे क्या कहते हैं? नीला ग्रह भी कहा जाता है। चलिए, लेटा हुआ ग्रह किसे हम लेटा हुआ ग्रह कहते हैं? अरुण को कहते हैं। अरुण जो होता है वो लेटा हुआ प्रतीत होता है, लेटा हुआ ग्रह कहते हैं, जिसे इंग्लिश में यूरेनस भी कहते हैं। यह सर्वाधिक गैसों से घिरा हुआ ग्रह भी होता है। इस पे सबसे ज़्यादा गैस पाई जाती है, सबसे ज़्यादा गैसों से घिरा हुआ ग्रह भी इसे कहते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, सबसे कम घनत्व वाला ग्रह, जिसका घनत्व सबसे कम, मैंने आपसे क्या कहा, सबसे कम घनत्व वाला ग्रह कौन सा है? शनि है। यह पानी के ऊपर भी तैर सकता है, क्योंकि जो वस्तु हल्की होती है जब उसे पानी में डालते हैं तो पानी के ऊपर वो तैरने लगता है। जैसे, अच्छा मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूँ, जब हम लोहे की कील डालते हैं तो पानी में डूब जाता है, जबकि जब हम उसमें नाव डालते हैं, जबकि वो भी लोहे की बनी होती है, तो वो नहीं डूबती है। कृपया आंसर करके बताइएगा अगर आप जानते हैं तो, नहीं तो मैं अगले प्रश्न में, अगले सेगमेंट में इसको मैं इंक्लूड करूंगा, ठीक है। जब मैं लोहे की कील डालता हूँ तो वो डूब जाती पानी में, जबकि नाव को डालते हैं तो पानी में नहीं डूबता। आपको बताना किसका सिद्धांत है। अगला प्रश्न ये है कि मैं ये कह रहा हूँ कोई वस्तु जब हल्की होगी, जैसे हम पानी के ऊपर डालेंगे तो तैरने लगती है। अच्छा एक चीज़ और आप जानते हैं कि जब कभी गैस से आग लगती है या बिजली से आग लगती है तो उसे पानी से नहीं बुझाया जाता है, तो उसे बुझाते किससे हैं? दो प्रश्न है, आप दोनों प्रश्न का आंसर अगर आपको पता है तो आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, नहीं पता है तो मैं अगले वीडियो में कम उसको सबमिट करूंगा।
चलिए, पृथ्वी की बहन या जुड़वा ग्रह, अभी मैंने ऊपर ही आपसे बताया पृथ्वी की बहन किसे कहा जाता है, शुक्र को कहा जाता है, चूंकि इसके पास होती है। अच्छा, सबसे ज्यादा ग्रह, इसका सबसे ज्यादा ताप भी होता है, सबसे ज्यादा चमकीला ग्रह होता है शुक्र, ठीक है। तो शुक्र के बारे में इतना आप जानते हैं कि सबसे ज़्यादा चमकीला ग्रह है, इसे सांझ का तारा तथा भोर का तारा कहते हैं, पृथ्वी की बहन कहते हैं। दूसरा इसको क्या कहते हैं, इसके पास कोई उपग्रह नहीं पाया जाता है, इसका तापमान सबसे ज़्यादा होता है, इस इत्यादि चीज़ें आप शुक्र के बारे में जानते हैं। तो इस तरह से प्रश्न कोई भी पूछा जाए, हर एक ग्रह के विषय में एक एक करके हम पढ़ेंगे। अभी तो आज सिर्फ क्वेश्चन के बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, शनि का सबसे बड़ा उपग्रह, शनि का सबसे बड़ा उपग्रह पूछ रहा है, शनि का सबसे बड़ा उपग्रह कौन है? टाइटन। अच्छा, पृथ्वी के कितने उपग्रह हैं? पृथ्वी के सिर्फ एक उपग्रह पाए जाते हैं, उसका नाम क्या है? चंद्रमा। पृथ्वी का एक उपग्रह है जिसे चंद्रमा कहते हैं। और चंद्रमा को, अच्छा अभी मैंने ऊपर बताया, चंद्रमा को और क्या कहते हैं? जीवाश्म ग्रह भी कहते हैं, ठीक है। छल्ला युक्त ग्रह, छल्ला युक्त जिसके पास जो उसके रिंग होते हैं, रिंग में पाया जाता है, वलय पाई जाती है, तो इस वलय युक्त ग्रह किसे कहते हैं? शनि को कहते हैं, ठीक है। शनि के छल्लों की खोजकर्ता किसने की? जो रिंग है इनके पास जो छल्ला है इसके खोजकर्ता कौन है? तो गैलीलियो। गैलीलियो ने इनके रिंग की खोज की थी। सबसे तेज और सबसे धीमी गति से घूर्णन करने वाला ग्रह, सबसे तेज और सबसे धीमी गति से घूर्णन करने वाला ग्रह कौन है? बुध और शुक्र। जो सबसे तेजी से ग्रह करते घूर्णन करता है उसे क्या कहते हैं? बुध। और जो धीरे धीरे घूर्णन करता है उसे क्या कहते हैं? शुक्र कहते हैं। अगला प्रश्न है, पृथ्वी की विपरीत दिशा में यानी पूर्व से पश्चिम। अच्छा हाँ, जो जितने ग्रह होते हैं वो क्या होते हैं कि जैसे ये हमारा मैप है, मान लीजिए सपोज करिए, इसे हम नॉर्थ कहते हैं, इसे साउथ कहते हैं, इसे ईस्ट कहते हैं और इसे वेस्ट कहते हैं। तो जितने ग्रह होते हैं सारे ग्रह क्या होता है, पश्चिम से पूर्व की तरफ चलते हैं। सारे ग्रह क्या होते हैं, पश्चिम से पूर्व की तरफ चलते हैं। जबकि दो ऐसे ग्रह हैं जो पूर्व से पश्चिम की तरफ चलते हैं। दो ऐसे ग्रह हैं जो पूर्व से पश्चिम की तरफ चलते हैं, ठीक है। जैसे एक मैंने आपसे क्या कहा कि एक मान लीजिए सपोज करिए कि क्या है कि एक मैप है, इसमें ईस्ट है और वेस्ट है, तो इसमें सारे ग्रह पश्चिम से पूर्व तरफ चलते हैं, इसीलिए पूरब की तरफ से हमारे यहाँ सुबह होती है, सूरज किधर से निकलता है, पूर्व तरफ से। लेकिन दो ऐसे ग्रह हैं जहाँ पे सुबह किधर से होती है, पश्चिम दिशा में होती है, और वो दोनों ग्रह कौन है, या सूरज किधर से निकलता है, पश्चिम दिशा से निकलता है, जिसका नाम क्या है, शुक्र और वरुण। शुक्र और वरुण, ये क्या होता है, पूर्व से पश्चिम की दिशा में चलते हैं। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, दोस्तों को शेयर करिए। Thank you for watching.